नमश्कार बहुत बहुत स्वागत आपका नीज़वल इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रद्यम्नु शर्मा एक नज़र डालते हैं उत्राखंड की खास कपरों पर उत्राखंड के मुख्य मंत्री त्रवेन सिंग रावत ने सैने धाम का शलान न्यास किया है राजदानी धेरादून इस्तेत सैने धाम पाच एकड़ भूमी पर बनाया जाएगा आपको बता दें कि प्रदानमंदी नयंद्र मोधी नयालोकसभा चुनाव से पहले प्रदेश में सैने धाम बनाने की गोशना की थी, सीयम ने धाम के लिए 15 लाख रुपे की गोशना करते हुए कहा था कि प्रदेश में अब 4 नहीं बलकी 5 धाम होंगे उननकाय की धाम के निर्मान के लिए शहीदों के गाउं की मिठी को भी एकटित किया जाएगा और वहीं लालकुआ में शेत्री विधायक और वन विवाक की टीम ने लाको रुपे से बनी सोलर फैंसिंग प्रोजेक्ट का उधगाटन किया उननकाय कीस फैंसिंग तारों से जंगली जानवरों और हातीों द्वारा ग्रामीनों की फसलों को हो रहे नुक्सान को बचाया जा सकेगा इस दौरान बन अधिकारी संधीब कुमार ने बताया की सोलर फैंसिंग काई गाउं को कवर करेगी उनने काई कि इस शेत्र में गाउं में हातियों के जुंडक किसानों की फसल आए दिन बरबात करते हैं जिसको लेकर विवाग ने इस पर कारवाई की है और शेत्र में सोलर फैंसिंग की शुरुवात की गई है कृशी कानूनों के खिलाप राजबर की किसान देरादून इस्तित राजभवन कूच कर रहे हैं इसके लिए डोईवाला विकासनगर और रुड़की के किसानों ने तैयारी पूरी कर लिया है पूरी राजबर दाहनी चावनी में तबदील हो गई है किसानों के राजभवन कूच के मद्दे नजर हर जगा पूलिस तेयनात है किसान सायुक्त मूर्चा के तहत गांदी पार्क से राजभवन कूच कर रहे कारेकरताओं को पुलिस ने बेरिकेटिंग पर रोप दिया पश्चिमी विक्षोब के पहुशने से प्रदेश भर में मौसम ने करवट लेने की संभावना लगातार बनी हुई है परवर्ती इलाकों में बर्फवारी और बारिश मुश्कले भढा सकती है तो दहरादून और हरिद्वार समेथ अन्न मैदानी इलाकों में ओलवरष्टी और बिजली गिरने की संभावना है मौसम विज्ञान केंद्र का नुसार बाइस सो मीटर और इससे जादा उचे वाले परवर्ती इलाकों में बर्फवारी हो सकती है इसमें गड़वाल के परवर्ती इलाकों के लिए साथ ही कुमायू के पितोरागाड, बागेश्वर और अल्मोडा जिले के उचाई वाले लाके भी शामिल है उत्राखंड में कोर्ना संक्रमन कम होने लगा है फ्रदेश में बीते 24 गंटे में 110 नए संक्रमित मरीज मिले हैं वहीं तीन मरीजों की अब तक मौत हो गई है जबकि संक्रमितों से स्वस्थ हुए 183 मरीज ठीक हुए है स्वाज विवाग की रिपोर्ट के नुस्तार देहरदून में सबसे अधिक 54 संक्रमित मरीज मिले हैं अल्मोडा, पॉडी और उत्रकाशी में आज कोई संक्रमित मरीज नहीं मिला नेनिताल में 29, सरिद्वार में 13, रुद्वप्याग में 3, चमपावत और पिथोरागड में 2-2, चमोली, बागेश्वर और टेहरी में 1-1, उदम सिंग नगर में 4 कोरना पॉजिटिव पाए गए उत्रकाशी में पॉलिस ने 12 ग्राम स्मेक के साथ हिमाचल पदेश्ट के दो युवकों को गरफतार किया है इस मामले में पॉलिस अदिक्शक मनिकान तुमिश्चा ने युवकों को पकड़ने वाली पॉलिस टीम को 2000 रुपे नगत पुरसकार देने की गोशना की पॉलिस कारलने उत्रकाशी में पत्रकारों से बाचीट में पॉलिस अदिक्शक मनिकान तुमिश्चा ने कहा कि अवے दुरूप से नशीले पदारत का काम चल रहा जिस पर पॉलिस ने अपकारवाई की है पुलिस अधिक्षक ने बताया कि शाम को संदिद गुवाहन की सूचना पर पुलिस ने हमाचिल प्रदेश नमबर की एक गाड़ी की तलाशी ली जिसमें करीब साड़े बारा ग्राम स्पैक बरामत की गई है फिलाल पुलिस आगे की कारवाई कर रही है फिलाल इस बुलिटर में सिर्फ इतना ही बने रही है निउस बुलिडिया के साथ नमस्कार